नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। मेरा नाम है शशांक और आप देख रहे हैं मेनवेदा। अगर आप भी मेरी तरह फिटनेस और बॉडी बिल्डिंग में इंटरेस्ट रखते हैं लेकिन एक्सपीरियंस ना होने की वजह से और बिगिनर होने की वजह से कंफ्यूज्ड हैं कि क्या करें, कैसे करें, कहाँ से शुरू करें, और आप जिम में हर किसी से पूछ रहे हैं कि भाई कौन सा वर्कआउट करूं, कौन सी डाइट लूं, क्या खाऊं, कितना प्रोटीन सप्लीमेंट लूं, कौन सा लूं, तो सबसे पहले तो ये सब करना बंद कर दीजिए, क्योंकि ये सब जो है आपके ऊपर काम नहीं करने वाला, क्योंकि हर किसी का body structure, metabolism, body type different है। हर किसी पे जो वर्कआउट काम करेगा, जो diet plan काम करेगा, वो ज़रूरी नहीं है कि आप पर भी सेम तरह उसी तरह काम करे, उसी तरह आपको हेल्प करे। तो उसके लिए आपको सबसे पहले समझना है basics ऑफ बॉडी बिल्डिंग, जिसमें आता है Nutrition, डाइट। और इस video में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं basics of nutrition and diet. तो बने रहें मेरे साथ इस पूरी video में, क्योंकि आज आपके साथ मैं शेयर करूंगा कुछ ऐसे टिप्स और कुछ ऐसे basics जो आपको हेल्प करेंगे आपका खुद का diet plan प्रिपेयर करने में। तो पूरी video ज़रूर देखिए, क्योंकि अगर आप कोई भी पार्ट मिस करेंगे तो आपको आने वाली चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस घंटे को भी दबा दो यार। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज हम क्या बात करने वाले हैं Nutrition और डाइट के बारे में। तो जब भी हम बात करते हैं Nutrition और डाइट की, तो उसमें दो मेजर कंपोनेंट्स आते हैं। पहला है मैक्रो न्यूट्रिएंट्स और दूसरा है माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। और इस video में हम बात करेंगे मैक्रो न्यूट्रिएंट्स की। और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स बनते हैं तीन मेजर कंपोनेंट्स को मिलाकर, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स एंड फैट्स। और इन तीनों को समझना बहुत ज़रूरी है अगर आपको आपका diet plan कस्टमाइज करना है। तो जब भी हम diet plan कस्टमाइज करने की बात करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको जो बेसिक रिक्वायरमेंट पता होना चाहिए वो है आपका BMR, which is called as basal metabolic rate. Basal metabolic rate का मतलब है कि अगर आपकी बॉडी पूरा दिन कोई भी काम नहीं करती है तो आपकी बॉडी को आपका करंट वेट मेंटेन करने के लिए कितनी calories चाहिए। फॉर एग्जांपल, अगर मेरा वेट 70 केजीज है और मैं पूरे दिन में कोई वर्कआउट नहीं करता हूं, कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं करता हूं, तो मेरी बॉडी को कितनी calories चाहिए वो सेम वेट मेंटेन करने के लिए, तो उसे हम कहते हैं BMR। उसको कैलकुलेट करने के लिए एक सिंपल सा फॉर्मूला मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, उसको आप यूज कीजिए, अप्लाई कीजिए और वो आपको हेल्प करेगा आपका BMR कैलकुलेट करने में। तो BMR कैलकुलेट करने के लिए आप इस फॉर्मूले को यूज कीजिए, 66 plus 6.23 into your weight in pounds, आपका वेट पाउंड में होना चाहिए, plus 12.7 into your height into inches, आपकी हाइट जो है वो इंचेस में होनी चाहिए, ना कि फीट या सेंटीमीटर में, minus 6.8 into your age, आपकी एज इन ईयर्स। अगर आप इन सभी वैल्यूज को फीड करते हैं, फॉर एग्जांपल अगर मेरा वेट सेवेंटी, 170 पाउंड्स है और मेरी एज 28 ईयर्स है और जो मेरी हाइट है वो है 5.11 फीट, तो मैं इन सभी वैल्यूज़ को यहाँ फीड करूंगा तो मेरे पास जो रिजल्ट आएगा वो है 1836 calories. तो ये तो ये 1836 calories जो है ये मेरा BMR है। अब इस BMR को लेकर हम फर्दर कैलकुलेशंस करेंगे और देखेंगे कि हमें कितनी calories चाहिए अपना diet chart बनाने के लिए।
फॉर बल्किंग और फॉर कटिंग और फॉर MUSCLE building. तो BMR है जब हम कोई भी फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप वर्कआउट करते हैं, बॉडी बिल्डिंग करते हैं या जिम करते हैं, कुछ भी एक्टिविटी करते हैं, गेम खेलते हैं, तो आपको जो आपकी कैलकुलेशंस हैं वो चेंज हो जाएंगी। फॉर एग्जांपल अगर आप हफ्ते में बहुत ही रेयरली कोई भी वर्कआउट करते हैं तो आपको आपके BMR को मल्टीप्लाई करना है 1.2 से। और अगर आप कोई भी फिजिकल एक्टिविटी करते हैं हफ्ते में एक या तीन दिन तो वो आपको हो जाएगा 1.37। आपको आपके BMR को मल्टीप्लाई करना है 1.37 से। और अगर आप तीन से पाँच दिन कोई भी हफ्ते में एक्टिविटी करते हैं तो आप अपने BMR को इंटू कीजिए 1.55 से। अगर आप छः से सात दिन वर्कआउट करते हैं तो 1.725। और अगर आप दिन में दो बार वर्कआउट करते हैं प्लस आपकी जो जॉब है वो फिजिकल जॉब है तो आप अपने BMR को 1.9 से मल्टीप्लाई कीजिए। जब आप कोई भी वैल्यू फीड करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर मैं हफ्ते में छः दिन वर्कआउट करता हूं तो मेरी वैल्यू रहेगी 1.75, तो मैं अपने BMR को मल्टीप्लाई करता हूं 1.7 से तो मेरे पास रिजल्ट आएगा 3167 calories. तो ये है मेरा calories रिक्वायरमेंट। अगर मैं कोई भी फिजिकल एक्टिविटी करता हूं दिन में तो मेरा जो calories रिक्वायरमेंट रहेगा 3100 to maintain my current weight. For example अगर आपको बल्क करना है, आपको बॉडी वेट ऐड करना है, तो आपको आपकी इस calories में 500 से लेकर 1000 calories को ऐड करना है। फॉर एग्जांपल मुझे बल्किंग करनी है तो मैं इसमें 500 calories ऐड कर दूंगा तो फाइनल रिजल्ट आएगा 3667 calories. तो ये 3667 calories को मीट करने के लिए, पूरा करने के लिए मुझे कितना रिक्वायरमेंट चाहिए कार्ब्स का, प्रोटीन्स का और फैट्स का, उसके लिए हमारे पास एक सिंपल रेशियो रहती है। अगर आपको बल्क करना है तो आपका कार्ब्स इंटेक हाई रहेगा, प्रोटीन इंटेक लो और फैट इंटेक लो रहेगा। तो फॉर एग्जाम्पल एक सिंपल परसेंटेज आपके साथ शेयर कर रहा हूं। अगर आपको बल्क करना है तो आपका प्रोटीन रिक्वायरमेंट रहेगा 25%, कार्ब्स रिक्वायरमेंट रहेगा 60% और फैट्स रहेगा 15% ऑफ योर टोटल calories. तो अगर मैं 20% करता हूं मेरी टोटल calories का तो मेरे पास आएगा अराउंड 960 calories फ्रॉम प्रोटीन। और अगर मैं और अगर मैं 60% करता हूं कार्बोहाइड्रेट्स का तो मेरे पास आएगा 2200 कार्बोहाइड्रेट्स। और अगर मैं फैट्स का करता हूं 15% तो आएगा 550 calories फ्रॉम फैट्स। तो इन सभी calories को कैसे पूरा करें, उसके लिए एक सिंपल सा जो बेसिक है कि अगर आप एक ग्राम प्रोटीन का कंज्यूम करते हैं तो आपको मिलेगा 4 calories. और सेम है कार्ब्स के साथ भी, 1 gram carbs is equal to 4 calories, but fats के मामले में ये है 1 gram fats is equal to 8 calories. तो फॉर एग्जांपल मेरे पास 960 calories चाहिए प्रोटीन से, तो मैं इसको 4 से डिवाइड करूंगा तो मेरे पास आएगा 230 ग्राम प्रोटीन पर डे। और अगर मैं 2200 calories को डिवाइड करता हूं 4 से तो मेरे पास आएगा अराउंड 550 ग्राम्स कार्ब्स। और अगर मैं 550 calories को डिवाइड करता हूं 8 से तो मेरे पास आएगा अराउंड 68 ग्राम फैट्स।
अगर आपके पास बेसिक नॉलेज है कि एक ग्राम में कितना calories है, टोटल मुझे कितना calories कंज्यूम करना है, कहाँ से करना है, तो आप अपना diet chart प्रिपेयर कर सकते हैं। अब बात आती है कि फूड सोर्स। फूड सोर्स के लिए आप मेरी वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन लिंक मैंने जो मेंशन किया है आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, वहाँ जाकर पूरे के पूरे फूड सोर्स को देख सकते हैं, जहाँ मैंने डिस्क्राइब किया है कि किस में कितनी calories है, क्या मैक्रोज का ब्रेकडाउन है। आप वहां से उसको देख सकते हैं, उसके अकॉर्डिंगली अपने मैक्रोज को कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप 230 ग्राम प्रोटीन नहीं मेंटेन कर सकते, आपको प्रोटीन कम करना है, आप कार्ब्स ज़्यादा करना है, तो आप इस परसेंटेज को अपने अकॉर्डिंगली कस्टमाइज करते हैं और टेस्ट कीजिए, अपने ऊपर ट्राई कीजिए, एक्सपेरिमेंट कीजिए और फाइनली जो आपका बेस्ट रिजल्ट रहेगा जिस भी परसेंटेज के ऊपर, उसको आप अपने साथ अप्लाई कीजिए, अपनी बॉडी के ऊपर, अपनी बॉडी बिल्डिंग के ऊपर अप्लाई कीजिए। तो ये था आज की वीडियो का टॉपिक, जहां हमने बात की थी कि how to divide your calories, how to prepare your meal plan, how to find your BMR and your calories intake. So thank you very much guys for watching this video and don't forget to subscribe, like and share. If you have any queries don't forget to comment, share कीजिए दोस्तों के साथ और till then stay healthy, stay fit for my upcoming videos.